मैं Dr. Sanjay Kumar Singh, सह आचार्य भूगोल, समाज विज्ञान विद्या शाखा, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय, प्रयागराज। आज परिचर्चा में वायुमंडल की संरचना हम लोग शामिल करते हैं। यह अध्याय B.A, M.A. सभी छात्रों के लिए अत्यंत उपयोगी है। इस परिचर्चा में हम सभी शिक्षार्थियों का स्वागत करते हैं। आइए परिचर्चा प्रारंभ किया जाए। वायुमंडल की संरचना। वायुमंडल में संगठन के मुद्दे पर देखें तो वायुमंडल का निर्माण सॉलिड पार्टिकल यानी ठोस कण, जिसमें पराग कण, नमक कण, धूल कण, राख कण यह शामिल है। इसके बाद विभिन्न प्रकार की गैसें जिसमें carbon dioxide, oxygen, nitrogen, hydrogen, argon और अन्य गैसें भी शामिल हैं। इसके बाद वायुमंडल में जो तीसरा बिंदु शामिल है या पार्ट शामिल है, भाग शामिल है, वह है जलवाष्प। तो इन तीनों भागों से शामिल होने से वायुमंडल का निर्माण हुआ है। इस वायुमंडल में बढ़ती ऊंचाई के साथ धरातल से या सागर जलतल से जैसे जैसे ऊंचाई पर हम बढ़ते हैं अंतरिक्ष की ओर, उस ऊंचाई के कारण वायुमंडल में कहीं पर तापमान घटता है, कुछ ऊंचाई पर तापमान बढ़ता है, किस ऊंचाई पर जलवाष्प घट जाता है, कहीं पर वायुदाब में परिवर्तन आता है। तो वायुदाब, तापमान, जलवाष्प या वायुमंडल के जितने फेनोमेना हैं, जो भी घटनाएँ हैं, कहीं पर उसमें सिमिलरिटी या समानता नहीं पाई जाती है। तो आज हम लोग डिस्कस करते हैं कि धरातल से जैसे जैसे ऊंचाई की ओर बढ़ते हैं वायुमंडल में या अंतरिक्ष की ओर बढ़ते हैं, हम लोग वायुमंडल में क्या-क्या परतें पाते हैं और उस परतों की विशेषताएँ क्या हैं। और उन परतों के बीच में कैसे बंटवारा किया गया है या कौन ऐसी लेयर है जो असंबद्धता करती है या उसका सीमांकन कैसे किया जाता है। इस संदर्भ में अनेक विद्वानों ने अपनी अपनी ओपिनियन दिया है और उन समग्र विद्वानों को हमने दो वर्गों में रखा है। क्लासिफिकेशन कैसे किया जाए वायुमंडल का, तो एक आधार हुआ थर्मल विशेष कैरेक्टरिस्टिक्स यानी तापीय विशेषताओं के आधार पर वायुमंडल की विभिन्न परतों का नामकरण किया जाता है, और दूसरा है केमिकल कैरेक्टरिस्टिक्स यानी जो रासायनिक विशेषताएँ हैं उसके आधार पर वायुमंडल की विभिन्न परतों का नामकरण किया जाता है। इस थर्मल कैरेक्टरिस्टिक्स के अंतर्गत हम लोग डिस्कस करेंगे कि तापमान, एयर प्रेशर, वायुदाब और उसका जो वायुमंडल की परतें हैं उनका जो तंत्र विकसित होता है उसको कैसे कैसे विद्वानों ने विभाजित किया। इसमें एक विद्वान का नाम आता है जो सबसे व्यवस्थित वर्गीकरण प्रस्तुत किए हैं, यस पेटरसन महोदय। इन्होंने पांच ऊर्ध्वाधर क्रम में पांच जोन, पांच कटिबंध या पांच मंडल या पांच परतों को के बारे में परिचर्चा किया है और उस पर सविस्तार वर्णन किया। इसके अलावा अनेक विद्वान हैं जैसे चोरले हैं, बेरी हैं, लेकिन उनका भी संक्षिप्त वर्णन किया जा सकता है। लेकिन यह चूंकि पेटरसन का वर्गीकरण काफ़ी कुछ जो है व्यवस्थित है, इसलिए इन्हीं के वर्गीकरण की हम लोग परिचर्चा करते हैं। पेटरसन महोदय के अनुसार धरातल के पास वायुमंडल की सबसे निचली परत, या कह लीजिए धरातल से जैसे जैसे हम ऊपर चलते हैं या अंतरिक्ष की ओर बढ़ते हैं, वायुमंडल में ऊंचाई जैसे जैसे बढ़ती है सागर जलतल से, वैसे पहली परत का नाम है ट्रोपोस्फियर। इसे हिंदी में हम लोग कहते हैं क्षोभ मंडल। और क्षोभ मंडल को जब पार करके क्रॉस करके और ऊपर जाएंगे तो दूसरी परत जो मिलेगी वो है स्ट्रेटोस्फियर, जिसको हिंदी में हम लोग समताप मंडल कहते हैं। इन्होंने पेटरसन महोदय ने तीसरी परत का नाम ओजोनोस्फीयर बताया था, यानी ओजोन मंडल। यहीं पर कुछ विद्वान ओजोन मंडल के स्थान पर मध्य मंडल का नामकरण करते हैं, मेसोस्फीयर बता देते हैं। बस इतना बेसिक डिफरेंस आता है। उसके बाद जो इन्होंने डी लेयर का डिस्क्रिप्शन दिया है उसे आयनोस्फीयर कहते हैं, यानी हिंदी में आयन मंडल। और ई लेयर यानी पांचवा एक्सोस्फीयर।
बाह्य मंडल। कुछ विद्वानों ने आयनोस्फीयर और एक्सोस्फीयर को एक में मिला करके थर्मोस्फीयर मेजर पार्ट डिस्कस किया है और थर्मोस्फीयर बताने के बाद उन लोगों ने थर्मोस्फीयर को आयनोस्फीयर और एक्सोस्फीयर दो उपभाग में व्यवस्थित किया है या उसको विभाजित किया है। इस तरह से पृथ्वी धरातल से जैसे जैसे ऊंचाई की ओर आप बढ़ते हैं वैसे वैसे ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, ओजोनस्फीयर या मेसोस्फीयर, आयनोस्फीयर, एक्सोस्फीयर कुल पाँच मंडल पाए जाते हैं या पाँच स्तर पाए जाते हैं। इन्हीं स्तर के आधार पर हम वायुमंडल की समग्र विशेषताओं का वर्णन करने का प्रयास करते हैं। इस चित्र से आप देख रहे हैं, इसमें चित्र में नीचे ट्रोपोस्फीयर और ये ट्रोपोपास दिया गया है, यानी ट्रोपोस्फीयर में ऊंचाई पर जब चलेंगे ये ट्रोपोपास मिलेगा। ये आपका जीरो डिग्री और यहाँ पर आपका माइनस हंड्रेड, यहाँ जीरो लिखा गया, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, अल्टीट्यूड किलोमीटर, यानी आपका जीरो ये धरातल है। धरातल से कैसे कैसे ऊंचाई बढ़ रही है इस ग्राफ में दिखा गया है और इस ऊंचाई के साथ साथ कौन कौन सी लेयर है और इस लेयर का पूरी तरह से आप डिस्क्रिप्शन समझ सकते हैं। एक लाइन आप ग्राफ में देख रहे हैं जो दाहिनी ओर नीचे से बाईं ओर ऊपर जा रही है ट्रोपोपास पर, पुनः यहाँ स्टेबल कंडीशन में, फिर इसके बाद दाहिनी ओर ऊंचाई पा रही, बाईं ओर से दाहिनी ओर ऊंचाई बढ़ते हुए क्रम में जा रही है, 50 किलोमीटर के बाद स्थिर हो जा रही है, फिर पुनः यह बाईं ओर ऊंचाई बढ़ते हुए क्रम में जा रही है। इस तरह से आप यहाँ नीचे एक पॉइंट देखेंगे कि जीरो डिग्री, फिर यहाँ बीस, यहाँ माइनस बीस, माइनस चालीस, माइनस सिक्सटी, साठ, माइनस अस्सी यानी एट्टी डिग्री और minus hundred temperature degree centigrade में दिया गया है। इससे इस ग्राफ को देखने से आपको स्पष्ट हो रहा है ये ट्रोपोस्फियर, उसके ऊपर ट्रोपोपास यानी क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल के ऊपर की जो लेयर होती है वह ट्रोपोपास क्षोभ सीमा होती है। क्षोभ सीमा के ऊपर स्ट्रेटोस्फीयर यानी समताप मंडल होता है और समताप मंडल के ऊपर स्ट्रेटोपास समताप सीमा होती है। समताप सीमा के ऊपर मेसोस्फीयर और मेसोस्फीयर से ऊपर मेसोपास होता है और पुनः थर्मोस्फीयर होती है। इस तरह से अभी हमने विभाजन की बात करते समय आपको बताया था कि मेसोस्फीयर को पेटरसन महोदय ओजोनोस्फीयर के नाम से अभिहित किया है।
थर्मोस्फीयर में दो पार्ट, एक आयनोस्फीयर और एक जो है एक्सोस्फीयर। इस तरह से थर्मोस्फीयर दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, एक पार्ट आयनोस्फीयर, दूसरा पार्ट एक्सोस्फीयर। तो यहाँ जो layer troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, इसका निचला पार्ट आयनोस्फीयर, ऊपरी पार्ट एक्सोस्फीयर। तो धरातल से बढ़ती ऊंचाई के अनुसार वायुमंडल में विभिन्न परतें पाई जाती हैं। इसमें पहला क्षोभ मंडल, दूसरा समताप मंडल, तीसरी परत है मध्य मंडल, चौथी परत है तापमंडल। और इस तापमंडल के दो भाग हो जाते हैं, पहला भाग हो जाएगा आयन मंडल और दूसरा भाग हो जाएगा बाह्य मंडल। कि यह ट्रोपोस्फीयर क्षोभ मंडल की क्या विशेषताएं हैं। क्षोभ मंडल में ट्रोपोस्फीयर यह सबसे निचली परत है, लोअर मोस्ट लेयर। किसकी निचली परत है? वायुमंडल की। ट्रोपोस्फीयर का नामकरण विद्वान टीजरेंस डी बोर्ट ने किया था। ट्रोपोस यूनानी भाषा का शब्द है, Greek word which means mixing or turbulence is called turbulent zone. यानी ट्रोपोस का अर्थ होता है टर्बुलेंस, विक्षोभ, इसीलिए इसे विक्षोभ मंडल कहते हैं। यह ट्रोपोस्फीयर में आपके दिमाग में प्रश्न आया होगा कि आखिर यह विक्षोभ मंडल क्यों कहा जाता है। आपको पता होना चाहिए कि धरातल से बढ़ती ऊंचाई के साथ वैसे वैसे वायुमंडल में टेम्परेचर इस ट्रोपोस्फीयर में घटता जाता है। क्यों घटता है? धरातल से जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ेगी वैसे वैसे जलवाष्प की मात्रा घटेगी, भारी गैसों की मात्रा घटेगी, ठोस जो कण है वे घटेंगे। यानी वायुमंडल क्षोभ मंडल में जैसे धरातल से ऊपर चलेंगे वायुमंडल में ट्रोपोस्फीयर क्षोभ मंडल में वायुमंडल की सघनता घटती जाती है और घटती सघनता के कारण सूर्य से जो किरणें आती हैं वे निचले भाग में कम आ पाती हैं, ऊपरी भाग में ज़्यादा आती है, रेडिएशन होता है। पृथ्वी से जो पार्थिव दीर्घ तरंगों में रेडिएशन होता है वह निचले भाग में बाधित होता है, ऊपरी भाग में अबाध गति से होता है, इसलिए निचले भाग का तापमान ज़्यादा होता है, इस क्षोभ मंडल के ऊपरी भाग का तापमान कम होता है। आपको पहले से ही पता है कि 8 किलोमीटर की ऊंचाई तक, यानी ये 10 किलोमीटर के 8 किलोमीटर की ऊंचाई तक पूरे वायुमंडल का 90% जलवाष्प विद्यमान है और 10 किलोमीटर की ऊंचाई तक पूरे वायुमंडल का लगभग 99% जलवाष्प विद्यमान है। जहाँ जलवाष्प है, ठोस कण है, भारी गैसें हैं, वहाँ का जो वायुमंडल है वो पूरी तरह से डिस्टर्ब रहता है, इसीलिए इसको टर्बुलेंस जोन कहा जाता है।
क्यों डिस्टर्ब रहता है? क्योंकि जलवाष्प की वजह से यहाँ पर क्लाउड होगा, जलवाष्प के कारण फॉग यानी कोहरा होगा, कुहासा होगा, ड्यू होगा, फ्रॉस्ट पाला होगा, रेनफॉल जलवर्षा, स्नोफॉल यानी हिमवर्षा, क्लाउड थंडर यानी बादल की चमक और उसकी गरज होगी, लाइटिंग होगी। इस कारण से पूरा ट्रोपोस्फियर यानी क्षोभ मंडल डिस्टर्ब रहता है, इसीलिए इसको टर्बुलेंट जोन कहते हैं। एक बात और ध्यान दीजिए कि ट्रोपोस्फियर यानी क्षोभ मंडल को हम लोग convective layer, region of mixing, region of weather कहते हैं। क्यों कहते हैं? फिर आप फिगर पे आइए। ट्रोपोस्फियर जो ये ऊंचाई दिख रही है आपको, इसमें रीजन ऑफ मिक्सिंग यानी वायुमंडल की समस्त घटनाएँ घटती हैं और इस धरातल के यहाँ कहीं सागर होगा, कहीं पर झील होगी, कहीं पर जो है सड़क है, वनस्पति है, कृषि भूमि है, सब जगह से वाष्पन वाष्पोत्सर्जन होता है। सूर्य से जो किरणें आती हैं यहाँ के जल को वाष्पीकृत करती हैं। वाष्पन और वाष्पोत्सर्जन से प्राप्त जलवाष्प वायुमंडल में ऊंचाई की ओर बढ़ता है। इस क्षोभ मंडल में जैसे जैसे ऊंचाई की ओर बढ़ेगा, संवहन तरंगें उसकी तीव्र होती हैं, उष्मा प्राप्त हो जाती है, जलवाष्प प्राप्त हो जाता है, संवहन तरंगें तीव्र होती हैं। इसीलिए इन संवहन तरंगों के आधार पर ट्रोपोस्फियर यानी क्षोभ मंडल को संवहन मंडल कहते हैं। विषुवत रेखा पर ऊंचाई इसकी ज़्यादा होती है, ध्रुवों पर ऊंचाई कम होती है। क्यों विषुवत रेखा पर ऊंचाई ज़्यादा होती है? उसके पीछे कारण है। उसके पीछे कारण यह है, विषुवत रेखा पर सूर्य की किरणें अधिक होती हैं, टेम्परेचर ज़्यादा होता है, संवहन तरंगें तीव्र होती हैं, इसलिए उनकी ऊंचाई बढ़ जाती है। ध्रुवों पर ऊंचाई इसकी घट जाएगी क्योंकि ध्रुवों पर संवहन तरंगें न के बराबर होती हैं, सूर्य की रोशनी प्राप्त नहीं होती है, संवहन तरंगें विकसित नहीं होती हैं, इसलिए ध्रुवीय क्षेत्रों में ट्रोपोस्फियर की ऊंचाई कम और विषुवत रेखीय क्षेत्रों में ऊंचाई अधिक होती है। इसी आधार पर यह भी कहा जाता है कि क्षोभ मंडल की ऊंचाई ग्रीष्म काल में अधिक होती है और शीतकाल में कम होती है, यानी क्षोभ मंडल की ऊंचाई अनवरत परिवर्तित होती रहती है। क्षोभ सीमा कभी नीचे आती है, कभी ऊपर आती है। तो कब नीचे आती है? शीतकाल में आती है। कब ऊपर जाती है? ग्रीष्म काल में ऊपर जाती है।
जो आपने पढ़ा कि यहाँ पर बढ़ती ऊंचाई के साथ टेम्परेचर घटता जाता है, तो बढ़ती ऊंचाई के साथ टेम्परेचर घटने की जो दर है 6.4 डिग्री सेंटीग्रेड पर किलोमीटर, एक डिग्री सेंटीग्रेड पर एक सौ पैंसठ मीटर पर, यानी एक किलोमीटर हम लोग जैसे जैसे धरातल से ऊपर उठेंगे 6.4 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर घट जाता है, और या 165 मीटर ऊपर चलेंगे तो एक डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर घट जाता है। इसी को कहते हैं नॉर्मल लैप्स रेट, यानी सामान्य ताप पतन दर। यह प्रश्न बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कभी-कभी आपके दिमाग में प्रश्न आएगा कि राजस्थान, उत्तराखंड, नेपाल, सिक्किम, अरुणाचल लगभग एक ही अक्षांश रेखा पर है, तो क्यों राजस्थान में बर्फ नहीं रहती है, सिक्किम, अरुणाचल या नेपाल, हिमालय या उत्तराखंड में बर्फ पाई जाती है। तो उसका सबसे बड़ा फैक्टर है कि वहाँ पर बढ़ती ऊंचाई के कारण से हिमालय पर हम लोग बर्फ पाते हैं, तो ऊंचाई सी लेवल से ज़्यादा है, इसलिए टेम्परेचर नॉर्मल लैप्स रेट के अनुसार घट जाता है और वहाँ पर बर्फ़ का जमाव होता है। राजस्थान में बर्फ़ का जमाव नहीं होता है। यहाँ पर पूरे वायुमंडल का 75% वायुभार यानी एटमॉस्फेरिक मास द्रव्यमान इसी ट्रोपोस्फियर नामक परत में पाई जाती है। जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ेगी वैसे वैसे डेंसिटी घट जाती है, टेम्परेचर घट जाता है, इसकी परिचर्चा मैंने किया। और इस लेयर को हम लोग मौसम लेयर कहते हैं या मौसम प्रदेश कहते हैं। क्यों? क्योंकि सारी मौसमी घटनाएँ, चाहे वेपरेशन हो, वाष्पीकरण, कंडेंसेशन संघनन हो, प्रेसिपिटेशन हो, वर्षण हो, सारी मौसमी घटनाएँ इसी मंडल में घटती हैं। इसीलिए इस मंडल को हम लोग मौसम मंडल के नाम से भी जानते हैं। तो ट्रोपोस्फियर के कई उपनाम हैं। इसका गर्म होना, शीतलन होना, संचालन, विकिरण, संवहन, अनेक जो प्रक्रिया है उन प्रक्रियाओं के माध्यम से होता है। नेक्स्ट परत ट्रोपोस्फियर जो क्षोभ मंडल की ऊपरी सीमा उसको कहते हैं। इसका नामकरण सर नेपियर शाह ने किया था। लगभग एक से डेढ़ किलोमीटर की इसकी एक मोटी परत होती है जहां पर सारी मौसमी घटनाएं पूरी तरह से बंद हो जाती हैं। एक बात और आपको डिस्कस करें कि यह जो ट्रोपोस्फियर है इसकी एवरेज हाइट यानी औसत ऊंचाई 12 किलोमीटर होती है। विषुवत रेखा पर लगभग 18 किलोमीटर और ध्रुवीय क्षेत्रों में इसकी ऊंचाई 8 किलोमीटर होती है। अभी हमने डिस्कस किया था विषुवत रेखा पर संवहन तरंगें अत्यधिक शक्तिशाली होती हैं सूर्यातप के कारण, इसलिए यहाँ पर विषुवत रेखा पर ट्रोपोस्फियर की ऊंचाई अधिक होती है और ध्रुवीय क्षेत्रों में ट्रोपोस्फियर की ऊंचाई कम होती है। औसत ऊंचाई 12 किलोमीटर मानी जाती है।
नाइट्रोजन गैस को मैफिटिक एयर यानी वायु कहते हैं। इसको विद्वान रदरफोर्ड ने इसको खोज किया था, पहले से विद्यमान थी, इसीलिए इसको खोज शब्द यूज किया गया। दूसरी जो परत है वह स्ट्रेटोस्फीयर है यानी समताप मंडल। इस समताप मंडल का नामकरण भी विद्वान टीजरेंस डिबोर्ट ने 1902 ईस्वी में किया था। महत्वपूर्ण बात, स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल जैसा कि इसके नाम से विदित है, यह समताप मंडल है। यह लगभग औसत रूप से 18 किलोमीटर से 50 किलोमीटर विषुवत रेखा पर पाई जाती है, यानी 32 किलोमीटर, और 8 किलोमीटर से लेकर के 50 किलोमीटर ध्रुवीय क्षेत्रों में पाई जाती है। 42 किलोमीटर, 42 और 32 को जोड़ करके 2 से डिवाइड कर देंगे तो लगभग इसकी औसत मोटाई पता चल जाएगी। स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल का नामकरण समताप है, मंडल है, क्यों है? यहाँ पर बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान जो है अनवरत रूप से यहाँ पर तापमान घटते हुए दिखा, फिर स्थिर हुआ, फिर बढ़ रहा है। यहाँ पर स्थिर है तापमान, यानी यदि तापमान स्थिर होगा तो समताप रेखाएं लंबवत होती हैं। समताप रेखाएं लंबवत होंगी, यानी विभिन्न ऊंचाई पर समताप रेखाओं के लंबवत होने से, यानी बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान पूरी तरह एक समान पाया जाता है। समताप रेखा क्या होती है? समान तापमान के बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा समताप रेखा, यानी 10 किलोमीटर से ऊपर जाइए 20 किलोमीटर तक एक समान तापमान पाया जाता है, इसीलिए इसे समताप रेखा कहते हैं। इसी आधार पर इसको समताप मंडल कहते हैं। फिर आपके दिमाग में प्रश्न आ रहा होगा कि आखिर ये 20 किलोमीटर के बाद धीरे-धीरे इसका तापमान बढ़ रहा, ऐसा क्यों होगा? ऐसा इसलिए होता है कि समताप मंडल में लगभग 15 किलोमीटर की ऊंचाई से लेकर 55 किलोमीटर की ऊंचाई तक ओजोन गैस पाई जाती है। ओजोन गैस क्या होती है? आणविक ऑक्सीजन और परमाणविक ऑक्सीजन के मिलने से ओजोन गैस का निर्माण होता है। यह ओजोन गैस सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों को अब्जॉर्ब कर लेती हैं और जिससे टेम्परेचर इंक्रीज्ड कर जाता है, यानी बढ़ जाता है। और इस ओजोन गैस की विशेषता है, हमने आपको बताया कि आणविक ऑक्सीजन यानी O2 और O ऑक्सीजन मिल करके O3 बना लेते हैं, जिसे ओजोन गैस कहते हैं। यह सी लेवल से लगभग 35 किलोमीटर की ऊंचाई पर इसका अधिकतम मिश्रित अनुपात पाया जाता है और सर्वाधिक घनत्व 20 से 25 किलोमीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है। यह लाइफ प्रोटेक्टर लेयर के रूप में मानी जाती है, यानी जो इकोसिस्टम है पृथ्वी पर, उस इकोसिस्टम को पूरी तरह से सुरक्षित करने के लिए यह ओजोन गैस जिम्मेदार मानी जाती है। यदि ओजोन गैस न होती तो ये अल्ट्रावायलेट किरणें पृथ्वी धरातल तक आती, इनकी मात्रा बढ़ जाती और जब इनकी मात्रा बढ़ जाती तो उसका रिजल्ट ये आता कि यहाँ इको टेम्परेचर बहुत अधिक बढ़ जाता और उसका परिणाम है कि इकोसिस्टम पारिस्थितिक तंत्र विनष्ट हो जाता। तो इस कारण से ओजोन गैस को हम लोग पृथ्वी का सुरक्षा कवच यानी पृथ्वी का छाता कहते हैं। यह ओजोन गैस हमने बताया कि ऑक्सीजन के तीन अणुओं से मिलकर बना होता है। फिर इसी कारण से टेम्परेचर हाइट के अनुसार इसका बढ़ जाता है स्ट्रेटोस्फीयर का, जबकि निचले भाग में टेम्परेचर समान होता है, इसलिए इसको समताप मंडल कहते हैं। इस मंडल की एक सबसे बड़ी विशेषता है, यह अत्यंत शांत मंडल होता है और इस कारण से यहाँ जेट विमान आसानी से उड़ाए जा सकते हैं। यहाँ पर सीरस क्लाउड बनता है, जिसे मदर ऑफ पर्ल क्लाउड कहते हैं, यानी मुक्ताभ मेघ। मुक्ताभ मेघ यानी मोतियों को बनाने वाले बादल पाए जाते हैं, जिसे नेक्रियस क्लाउड के नाम से भी जाना जाता है। यह लोअर एटमॉस्फेयर यानी स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल के निचले भाग में पाया जाता है। इस मंडल के ऊपरी भाग में लगभग एक मिलीबार एयर प्रेशर रिकॉर्ड किया जाता है, अत्यंत कम होता है। यह अत्यंत शांत वायु होती है। यहाँ पर ओजोन का निर्माण होता है और ओजोन जैसे निचले भाग में आती है, डिस्ट्रॉय कर जाती है। 55 किलोमीटर से ऊपर जाती है तो भी डिस्ट्रॉय की जाती है। यहाँ पर हमने पहले बताया isothermal line is vertical and wind circulation is horizontal in this zone, यानी जो आपकी समताप रेखा है वह ऊर्ध्वाधर होती है और ऊर्ध्वाधर होने से वायु का प्रवाह अत्यंत मंद होता है, यानी और वह भी क्षैतिज रूप में होता है। नेक्स्ट जो आपकी परत है वायुमंडल की, वह मेसोस्फीयर होती है। मेसोस्फीयर की ऊंचाई लगभग 50 से 80 किलोमीटर सागर जल तल से पाई जाती है। यह एट, यह एटमॉस्फेयर की स्ट्रेटोस्फीयर और थर्मोस्फीयर दो परतों के बीच में पाई जाती है। जैसे आप इस फिगर को देखिए, यह है मेसोस्फीयर, 50 से लेकर 80 किलोमीटर की ऊंचाई पर पाई जाती है। इसकी कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं। यहाँ पर स्ट्रेटोपास के पास यानी समताप सीमा के पास से लेकर जब मेसोपास तक चलेंगे यानी क्षोभ सीमा तक चलेंगे, टेम्परेचर अनवरत रूप से तेजी से गिरता रहा और ये गिर कर के आ जा रहा है या 80 से लगभग 100 डिग्री सेंटीग्रेड माइनस में है, माइनस एट्टी माइनस हंड्रेड, इतना ज़्यादा टेम्परेचर गिर जा रहा है और ये मिनिमम माना जाता है वायुमंडल का रिकॉर्डेड मिनिमम टेम्परेचर, इसीलिए मेसोपास को न्यूनतम तापमान की सीमा के नाम से जाना जाता है। अब आपके मस्तिष्क में प्रश्न आया होगा, आखिर ये तापमान गिर क्यों गया इतना? यहाँ तो तापमान बढ़ गया, फिर यहाँ तापमान गिर गया, यहाँ तापमान बढ़ गया ओजोन गैस की सांद्रता के कारण। अब यहाँ तापमान क्यों गिर गया? क्योंकि यहाँ वायुमंडल विरल हो जाता है। इसी मेसोस्फीयर में जब ऊपर से कोई मीटियोर्स उल्का पिंड आके गिरते हैं या गुजरते हैं तो घर्षण से वे जल जाते हैं और उनके जलने से मेसोस्फीयर मध्यमंडल में राख उत्पन्न होती है। और जब कभी संवहन तरंगें इस संवहन मंडल से तीव्रता के कारण भेदते हुए यहाँ आ जाती हैं मेसोस्फीयर में, तो उनके साथ जलवाष्प के पार्टिकल भी आते हैं। अब ये जो राख होती है, जैसा कि पहले बताया जा चुका है कि राख या कोई भी ठोस कण वह आर्द्रताग्राही नाभिक होता है, हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई, और वह आर्द्रताग्राही नाभिक संवहन तरंगों से आई हुई जलवाष्प को अवशोषित कर लेती है। और टेम्परेचर यहाँ कम है तो अवशोषित करने के बाद यहाँ संघनन की प्रक्रिया प्रारंभ होती है और संघनन की प्रक्रिया प्रारंभ होने से छोटे-छोटे बर्फ के कण निर्मित होते हैं और एक बादल बनता है जिसे हम लोग नॉक्टिलुसेंट क्लाउड कहते हैं, यानी निशादीप्त बादल। ये पॉइंट लिखा गया है। यह निशादीप्त बादल केवल मध्यमंडल में ही निर्मित होता है। यहाँ भी एयर प्रेशर बहुत कम पाया जाता है, टेम्परेचर डिक्रीज कर जाता है, हाइट के अनुसार टेम्परेचर घटता जाता है और इसके बाद यहाँ मिनिमम टेम्परेचर रिकॉर्ड किया जाता है। ये पॉइंट्स आपको बताया गया। यहाँ पर वायु अत्यंत विरल हो जाती है। नेक्स्ट लेयर है वो आयनोस्फीयर, आयन मंडल। आयनोस्फीयर क्यों इसको आयनोस्फीयर कहते हैं? यहाँ आयन पाया जाता है। आयन यानी आयन का अर्थ होता है चार्ज पार्टिकल। अब इसकी ऊंचाई क्या होती है? 80 से 400 किलोमीटर एबव सी लेवल। ये 80 से लेकर 400 किलोमीटर समुद्र तल से ऊपर पाई जाती है। यहाँ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फेनोमेना घटनाएं अधिक होती हैं और उसमें क्या-क्या घटनाएं होती। यह लेयर क्षोभ मंडल के बाद सर्वाधिक महत्वपूर्ण परत के रूप में मानी जाती है। क्यों? आयनोस्फीयर में चार्ज पार्टिकल, यहाँ ऑक्सीजन नाइट्रोजन के स्वतंत्र एटम्स टहलते रहते हैं, विचरण करते हैं और उस पर सूर्य से आने वाली जो कॉस्मिक रेस है या अल्ट्रावायलेट किरणें हैं या अन्य जो वेव्स हैं, वे ऑक्सीजन नाइट्रोजन पर लगातार बौछार करती रहती हैं, प्रहार करती रहती है, जिससे वे चार्ज पार्टिकल में कन्वर्ट हो जाते हैं और इन्हीं चार्ज पार्टिकल को आयन के नाम से जाना जाता है।
वे विद्युत आवेशित हो जाते हैं। विद्युत आवेशित कणों को आयन के नाम से जाना जाता है और वे विद्युत आवेशित कण जहाँ पर विद्यमान रहते हैं एक मंडल के रूप में, एक परत के रूप में, इसीलिए इसे आयनोस्फीयर आयन मंडल के नाम से जानते हैं। इस आयन मंडल में अरोराज की घटना घटती है। अरोराज क्या होता है? यह ध्रुवीय प्रकाश, पोलर लाइट कहते हैं, यानी ध्रुवीय प्रकाश। एक को बोरियालिस कहेंगे, दूसरे को आस्ट्रालिस कहेंगे। ये बोरियालिस क्या होता है? बोरियल मीन्स होता है उत्तरी और आस्ट्राल होता है दक्षिणी। तो बोरियालिस कहेंगे यानी जो उत्तरी गोलार्ध में अरोरा ध्रुवीय प्रकाश उत्पन्न होगा वो बोरियालिस हो जाएगा। जो आस्ट्राल उसे कहेंगे, जो दक्षिणी गोलार्ध में प्रकाश उत्पन्न होगा उसे हम लोग आस्ट्रालिस कहते हैं। अब प्रश्न उठता है कि ये प्रकाश कहाँ उत्पन्न होता है? तो पृथ्वी में मैग्नेटिज्म है और इस मैग्नेटिज्म के कारण नॉर्थ जियो मैग्नेटिक पोल जो 79 डिग्री नॉर्थ और 70 डिग्री वेस्ट पर है। आस्ट्राल कहाँ, आस्ट्रालिस कहाँ होगा? South geomagnetic pole 79 degree south 110 degree east पर है। तो ये जो 79 डिग्री नॉर्थ और 70 डिग्री वेस्ट पर है, यहाँ पर बोरियालिस ध्रुवीय घटनाएँ घटेंगी, ध्रुवीय प्रकाश उत्पन्न होगा उत्तरी गोलार्ध का। जो पराकाशनिक किरणें आती हैं, कॉस्मिक वेव्स, पृथ्वी का जो मैग्नेटिक्स है और जो वायुमंडल के चार्ज पार्टिकल है, इनके आपसी इंटरेक्शन से वायुमंडल में लगभग 80 से 150, कभी-कभी 350 किलोमीटर की ऊंचाई पर प्रकाश डेवलप होता है। उसी को हम लोग कहते हैं अरोरा यानी ध्रुवीय प्रकाश। तो आयन मंडल में लगभग 80 से 150 और कभी-कभी 350 किलोमीटर की ऊंचाई पर वायुमंडल में पराकाशनी किरणें, कॉस्मिक रेक्स और सौरिक वेव्स या सोलर विंड्स के कारण से जो लाइट या प्रकाश उत्पन्न होता है उसे हम लोग अरोरा बोरियालिस कहते हैं। यह अरोरा बोरियालिस नॉर्थ में हेमिस्फीयर में 79 डिग्री नॉर्थ 70 डिग्री वेस्ट पर डेवलप होता है। लेकिन जो नॉर्थ हेमिस्फीयर में डेवलप होगा पृथ्वी के शेप के कारण उसे हम लोग साउथ हेमिस्फीयर में से नहीं देख सकते। आस्ट्रालिस जो साउथ हेमिस्फीयर में 79 डिग्री साउथ 110 डिग्री ईस्ट पर डेवलप होगा उसे हम लोग नॉर्थ हेमिस्फीयर में नहीं देख सकते क्योंकि पृथ्वी का शेप पृथ्व्याकार है। तो साउथ की घटना साउथ से देखी जा सकती है, नॉर्थ की घटना नॉर्थ से देखी जा सकती है। और एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि अरोरा बोरियालिस के कारण जो प्रकाश उत्पन्न होता है वहाँ ध्रुवीय क्षेत्रों में रहने वाली जो एस्किमो जनजाति है उस प्रकाश से उसको शिकार करने का एक मौका मिल जाता है। तो यह अरोरा बोरियालिस प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होता है।
आयनोस्फीयर की एक दूसरी जो महत्वपूर्ण घटना है वह रिफ्लेक्शन ऑफ रेडियो वेव्स, यानी जो हमारे रेडियो तरंगे हैं उसको वायुमंडल से पुनः पृथ्वी धरातल की ओर वापस कर देता है। इसकी सब लेयर है, सब लेयर में डी ई एफ जी चार ए लेयर उप परतें हैं। आयनोस्फीयर के चार उप परतें हैं। डी को ऊंचाई 60 से छियानवे किलोमीटर सी लेवल से ऊपर, यहाँ पर लॉन्ग जो इंफ्रारेड्स होती हैं, पृथ्वी धरातल से जो रेडियो वेव्स जाती हैं वेरी शॉर्ट, वे वापस हो जाती हैं और मीडियम और हाई फ्रिक्वेंसी की जो रेडियो वेव्स होती है वे अब्जॉर्ब कर ली जाती है। फिर ई लेयर यह छियानवे से 144 किलोमीटर होती है। इसकी उपनाम किनले हेवीसाइड है। विद्वान किनले हेविस किनले ने इसके बारे में परिचर्चा, इसकी विशेषताओं को बताया, इसलिए किनले हेवीसाइड इनके नाम के इन पर इनका नामकरण किया गया। यहाँ से मीडियम और उच्च यानी हाई, एच एम से मीडियम और एच से हाई, ये दोनों वेव्स रेडियो की रिफ्लेक्ट कर दी जाती हैं। तीसरी उपपरत है एफ, तो यह 144 से 360 किलोमीटर की ऊंचाई पर इसका विस्तार पाया जाता है। इसका नाम है एप्लेटन लेयर। और चौथी इसकी उपपरत है जी, जिसकी ऊंचाई 360 किलोमीटर से ज़्यादा जाती है और यह डिटेक्ट भी नहीं हो पाती, इसका अंकन नहीं हो पाता है। तो यदि टीवी टेलीविज़न का जो संचार है, मोबाइल जो आज के इंटरनेट सिस्टम है, वो वर्तमान सैटेलाइट के माध्यम से हैंडल किए जा रहे हैं, संचालित किए जा रहे हैं, जबकि पहले जो रेडियो होता था वह आपका इन्हीं आयनोस्फीयर की परतों के कारण से आकाशवाणी सेंटर जो वेव्स छोड़ी जाती थी वे आयनोस्फीयर की विभिन्न परतों के माध्यम से धरातल की ओर वापस कर दी जाती थी, जिससे संचार संप्रेषण में सुविधा होती थी। अंतिम जो परत पाई जाती है, मंडल है, वह एक्सोस्फीयर है। यह एक्सोस्फीयर की ऊंचाई 640 किलोमीटर से ऊपर पाई जाती है। हाइड्रोजन और हीलियम गैस यहाँ पर प्रमुख हो जाती है। Van Allen radiation, Van Allen radiation belt, इस पर ध्यान देने की बात है कि लगभग 2000 किलोमीटर की ऊंचाई से ऊपर हाइड्रोजन गैस की प्रमुखता हो जाती है और उसमें हाइड्रोजन गैस, नाइट्रोजन गैस और 4000 और 20000 किलोमीटर की ऊंचाई पर वायुमंडलीय प्रक्रियाओं के कारण से वान वहाँ पर लाइट प्रकाश डेवलप होता है, जिसे विद्वान वान एलन ने बताया, इसलिए वान एलन रेडिएशन बेल्ट या वान एलन विकिरण मेखला के नाम से जाना जाता है। पूरा वायुमंडल धीरे-धीरे गुरुत्वाकर्षण से मुक्त होने लगता है पृथ्वी के, और एक मैग्नेटिक फील्ड का निर्माण होने लगता है। यानी वायुमंडल में पाँच हज़ार पाँच सौ अड़सठ डिग्री सेंटीग्रेड बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड के में देखा जाता, लेकिन ये अनुभवहीन है, इसे अनुभव करना मुश्किल है। तो इस एक्सोस्फीयर में जैसे जैसे ऊंचाई के साथ हम लोग बढ़ते जाते हैं, पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण निष्प्रभावी होने लगता है, पृथ्वी का चुंबकीय फील्ड डेवलप होने लगता है और चार हज़ार बीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर प्रकाश होता है, जिसे हम वान एलन विकिरण मेखला के नाम से जानते हैं। यह पहला क्लासिफिकेशन थर्मल था। अनेक विशेषताओं के आधार पर वायुमंडल की विभिन्न परतों का हमने विश्लेषण किया। इसके बाद बी यानी केमिकल कैरेक्टरिस्टिक, जो रासायनिक विशेषताएं हैं, उस आधार पर वायुमंडल की विभिन्न परतों का हम लोगों ने विभाजन किया है। रासायनिक संरचना के अंतर्गत मसोले निकोलेट एक विद्वान हैं, उन्होंने पूरे वायुमंडल की परतों को दो कैटेगरी, दो वर्ग में विभाजित किया है। पहला वर्ग है होमोस्फीयर सममंडल, दूसरा वर्ग है हेट्रोस्फीयर विषम मंडल। समुद्र तल से जीरो से अट्ठासी किलोमीटर की ऊंचाई तक के भाग को उन्होंने सममंडल कहा। अट्ठासी किलोमीटर से अधिक ऊंचे भाग को हेट्रोस्फीयर विषम मंडल कहा। इस सममंडल में ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, मेसोस्फीयर यानी क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, तीन परतों को शामिल किया है। हेट्रोस्फीयर विषम मंडल में एटॉमिक नाइट्रोजन लेयर यानी आणविक नाइट्रोजन परत, आणविक ऑक्सीजन परत, आणविक हीलियम परत, आणविक हाइड्रोजन परत और इसकी ऊंचाई क्रमशः 90 से 200 किलोमीटर, ऑक्सीजन 200 से 1100 किलोमीटर और एटॉमिक हीलियम की लेयर 1100 से 3500 किलोमीटर और 3500 से ऊपर हाइड्रोजन की परत पाई जाती है। इस तरह से आपके सामने हम लोग वायुमंडल, जलवायु विज्ञान या वायुमंडल की एक प्रमुख अध्याय, वायुमंडल की संरचना, विभिन्न परतों को हम लोगों ने डिस्कस किया। तो एक बार आप इस समरी के समय संदर्भ में समझें, सारांश के रूप में वायुमंडल की क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल के ऊपर ट्रोपोपाज क्षोभ सीमा विभाजित कर देती है समताप मंडल से। दूसरी परत समताप मंडल, समताप मंडल को मध्य मंडल से क्षोभ समताप सीमा विभाजित कर देती है। फिर मध्य मंडल से थर्मोस्फीयर को मेसोपास यानी मध्य सीमा विभाजित कर देती है। इस तरह से विभिन्न परतों का, जो वायुमंडल की विभिन्न परतें हैं, उनका एक संक्षिप्त विवरण आपके सम्मुख है। धन्यवाद।